9.3.1 बहु परमानुक आयन वाले योगिकों के रासायनिक सुत्र हम अब एक विशेस आडा तिर्चा पद्धती क्रिस क्रोस मेथट के अनुसार आयनों पर उपस्थित आवेश अथवा सयोजक्ता का उप्योग करते हुए रासायनिक सुत्र लिखेंगे रासायनिक सुत्र लिखते समय इन चरणों का पालन किया जाता है उधारन अमोनियम कार्बोनेट 1. सबसे पहले संगठक आयनों के प्रतीक सूत्र लिखे जाते हैं साधरंटह धनात्मक भाग का प्रतीक सूत्र बाईयोर तथा रिनात्मक भाग का प्रतीक दाईयोर लिखते हैं NH4CO3 2. संगठक आयनों की सयोजकताएं उनके नीचे लिखी जाती हैं प्रतीक सुत्र NH4CO3 सयोजक्ता 1, 2 3. आइनों की सयोजक्ताओं को आड़ा तिर्चा करके योगिक में उनका अनुपात ग्याद किया जाता है प्रतीक सुत्र NH4CO3 सयोजक्ता 1, 2 अमोनियम कार्बोनेट में अमोनियम का अनुपात 2 तथा कार्बोनेट का अनुपात 1 होगा 4. बहुपरमानुक आयन को पहले कोस्टक में रखते हैं तत पश्चात अनुपातों को दर्शाने वाली संख्या को पादांक के रूप में लिखते हैं यदि बहु पर्मानुक आयन की संख्या एक हो तो कोस्टक की आवशक्ता नहीं होती साथ ही एक अंक को भी नहीं लिखा जाता NH4 whole twice CO3 अतह अमोनियम कार्बोनेट का सुत्र NH4 whole twice CO3 है आईए कुछ अन्य उधारनों से इसे और समझें sodium nitrate प्रतीक सुत्र NaNO3 संयोजक्ता एक एक अतह सुत्र NaNO3 magnesium hydroxide प्रतीक सुत्र MgOH संयोजक्ता दो एक अतह सुत्र Mg whole twice अमोनियम फॉस्वेट प्रतीक सुत्र NH4 PO4 संयोजक्ता एक तीन अतह सुत्र NH4 whole twice PO4 sodium sulphate प्रतीक सुत्र NaSO4 संयोजक्ता एक दो अतह सुत्र Na2SO4 calcium sulphate प्रतीक सुत्र CA SO4 संयोजक्ता दो एक अतह सुत्र CA SO4 जब सुत्र में दोनों आयनों पर आवेश समान हो तो हम सुत्र को सरलिक्रित करते हैं इसलिए यहां पर सुत्र CA2 SO4 whole twice को CA SO4 के रूप में सरलिक्रित करते हैं aluminium sulphate प्रतीक सुत्र AL SO4 संयोजक्ता तीन दो सुत्र AL2 SO4 whole twice